आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड, प्रश्न है, अपोहन इकाई कृत्रिम गुर्दा में जो तरल भरा होता है वह लगभग प्लाज्मा जैसा ही होता है। इसमें अंतर केवल यह होता है कि इस तरल में ग्लूकोज की मात्रा अधिक होती है, यूरिया की मात्रा अधिक होती है, यूरिया नहीं होता है या यूरिक अम्ल की मात्रा अधिक होती है। तो यहाँ पे हमें बताना है कि जो अपोहन इकाई यानी कि जो कृत्रिम गुर्दा रहता है, क्या रहता है? जो कृत्रिम गुर्दा रहता है। इस कृत्रिम गुर्दा यानी अपोहन की जो इकाई यानी डायलिसिस की जो प्रोसेस है उसमें जो डायलाइजर होता है, ठीक है, उसके अंदर रहता है प्लाज्मा, उसके अंदर प्लाज्मा रहता है। अब उसमें प्लाज्मा हम क्यों फिल करते हैं? प्लाज्मा फिल करते हैं ताकि जो रोगी है जिसके रक्त में यूरिया जो है वो छन नहीं रहा है या यूरिया जो है वो मूत्र के रूप में बाहर नहीं जा रहा, क्योंकि उसके शरीर में जो गुर्दे या किडनीज हैं उन्होंने काम करना बंद कर दिया है। इसीलिए यहाँ पे अपोहन यानी डायलिसिस की प्रोसेस हम उपयोग में लाते हैं। तो यहाँ पे उस प्लाज्मा के अंदर, उस प्लाज्मा के अंदर क्या नहीं होगा? उस प्लाज्मा में यूरिया नहीं पाया जाता, यूरिया नहीं पाया जाता। जब इस प्लाज्मा से रक्त को पास किया जाता है या ब्लड को यहाँ से निकाला जाता है तो डिफ्यूजन यानी विसरण की क्रिया के द्वारा, विसरण की क्रिया के द्वारा रक्त में उपस्थित यूरिया कहाँ चला जाता है? इस प्लाज्मा में, क्योंकि यहाँ पर यूरिया की मात्रा नहीं है। तो विसरण की प्रक्रिया कैसे होती है? जहाँ पर मात्रा अधिक होती है वहां से जहाँ पर नहीं होती है वहां की ओर गति करती है विसरण की क्रिया में कण जो है वो, तो यूरिया जो है वो प्लाज्मा में आ जाएगा और रक्त जो है हमारा वो साफ हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें फर्स्ट ऑप्शन दिया है ग्लूकोज की मात्रा अधिक होती है, तो ग्लूकोज की मात्रा यहाँ पर प्लाज्मा में नहीं पाई जाती है, ठीक है। ग्लूकोज या यूरिया की मात्रा अधिक होती है तो दोस्तों यूरिया एब्सेंट होगा तभी तो जो ब्लड में यूरिया है वो कहाँ आएगा? वो उस प्लाज्मा में आएगा और हमारा जो रक्त है वो शुद्ध हो जाएगा। तीसरा है यूरिया नहीं होता तो यही होता है प्लाज्मा के अंदर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन है यूरिया अम्ल की मात्रा अधिक होती है, तो यूरिक अम्ल की मात्रा अधिक होती है तो यूरिक अम्ल की मात्रा भी अधिक नहीं होती है। तो सही आंसर है ऑप्शन सी। आशा करते हैं आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।